श्री रवी जी जब हमने मॉम का ट्रेलर देखा तो सबसे पहले जहन में मेरे खयाल आया कि इसके लिए इनको बहुत तैयारी नहीं करनी होगी क्योंकि पिछले कई सालों से अगर एक रोल है जो आप बहुत शिद्दत से निभा रही है तो वो है एक मा का रोल तो मॉम फिल्म हर कोई जानता है कि श्री अब किरदारों को लेके बहुत चूजी है हर कोई जानता है कि वो फिल्में सिर्फ करने के लिए नहीं करती है तो मॉम फिल्म की कहानी में वो एक चीज जिसने हुक कर लिया श्री देवी को ऐसे कुछ यह सबजेक्ट कुछ मेन यह नहीं क्या होंगी इसके बहुत हळाहिमसरा को कि नहीं थिर के भी भी है विआति थे ट्रॉरिये मामुले एक सिंपल फैमिली सबजेक्ट है बच बहुत ही इमोशनल गिम है सिर्फ मेरे कर्डार यह बाकी खर्डार भी बहुत ही emotional, बहुत ही interesting characters है तो वो ही एक वज़े हैं मुझे इस film की नवाज आपको तो अपनी acting से लोगों को चौकाने की शुरू से आदत रही है अब जो आप ये looks के साथ चौकाने लगे हैं वो काबिले तारीफ है इस film में आपका look देखकर एक बार के लिए दुबारा नजर रुखती है इस पर और film में जब श्रीदेवी का साथ मिल जाए तो उससे बड़े क्या बात हो सकती है महाँ बद सारे लोगों fail हो जाती है अच्छा एक ऐसा एक्टर जो अब खांस के साथ काम करने के लिए मशूर हो गया है जब उसको श्रीदेवी का साथ मिला बड़े पड़े पर तब क्या experience था जो कि खांस के साथ काम करने से different था बहुत सारी चीज़े हैं जो बहुत अलग बनाती हैं मैं को बहुत सारी चीज़े हैं इसपेशली परफॉमिंस के बारे में तो मैं कहूंगा की मेरे जस एक्टर के लिए लेसन है हम जस एक्टर के लिए क्योंकि मैं इसलिए नहीं की मैं इस फिल्में काम किया है इसलिए बोल ला हूं चु़कि मैं पहले से ही बहुत बड़ा फैन से आती है यह मेरे लिए भी बड़ा अजीब सी अचंभे वाली बात थी तो थैंक गॉड मुझे मौका मिला साथ में काम करने गया तो बहुत सारी चीज़े मुझे पता चली और उस वक्ते सेट पर देखते भी मैंने काफी अब्सर्व किया एक पैशन पैशनेट होना किसी रोल के लिए और फिर जब तक हम लोग शूटिंग कर रहे थे तो continuously उसी रोल में लब इन रहना तो और क्योंकि बहुत ही इमोशनली जब मैं का रोल हो बहुत ही बहुत ही डिविकल्ट रोल है मतलब उस इमोशनल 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 को मैंटें करना थ्रोड थ्री आपको जब इंग्लिश विंग्लिश में जब आप आई तो आप आपने हिंदुस्तान की कम से कम दो जेनरेशन को इंस्पायर किया है और आप जब इंग्लिश विंग्लिश में आई तो जब फैमिली आपकी फिल्म को देखने गई तो मदर की तो आप फेवरेट रही थी ड इडर लाइंग जो क्यारेक्टर था वो एक मदर का था, तो ये जो मा को लेकर श्री देवी का रुझान है, लगाव है, वो एक बेटी के तौर पर है, अपनी मा को लेकर या अब दो बड़ी बेटियों की मा के तौर पर है, दोनों तरफ से, आप सुल्टले, आप जाधा रिल संद आती है और मैं सोचती हूँ यह फिल्म मुझे करनी चाहिए और ऐसे कुछ मोखा नहीं है तो मैं इस फिल्म को नहीं का रहा हूँ यह फिल्म की जब शूटिंग की शीदेवी अब आपकी दोनों बेटियां बड़ी हैं अब उनको आपकी उस तरीके से ज़रूरत नहीं है जैसी एक कम उमर में लड़कियों को बच्चों को किसी को भी होती है तो शायद अब हम आपको और ज़्यादा फिल्मों में देखें द अब जयाएद ऐसा समय आता होगा महिएक कु मालूम ही मैं इनके लिए बोल रहा हूँ लेकिन ऐसा हो सकता है कि एक आठिस्स के बिमाग में आता है कि यवि मेर कु इतना काम नहीं करने का मैं तभ ही काम करूंगी जब मैं वो मतीरिल को रेल प्रस्टित में उसा होता है श्र और कभी ये नहीं सोचा ता, तो मैं वापस फिल्म करोंगी। तो I was, in my own world, I was so happy with my children and all. जब ये कहानी इंग्लिष में इंग्लिष सुना, सिर्फ एक लाइन, जो बालकी इस बेरी देर फ्रेंट अपन हस्बन, तो ये कहानी सुनाया तो, immediately I could relate to that character. I could, I mean, I felt all the mothers or the children will identify themselves. So that was the reason, यसे कुछ चूजी नहीं है, ये प्लैन है, यसे कभी-कभी कहानी बहुत मुश्किल से आर्टिस्ट को मिलती है, that you really inspired. वाम कभी शीदेवी जब ट्रेलर देखा, तो उसमें एक लाइन जो stay करती है, वो होती है कि आपको बच्चे को समझाने की जरूरत नहीं है, उसे समझने की जरूरत है. आपकी खुद की डॉर्टर्स अब grown-up हैं, फिल्मों में आने वाली हैं, कितना relate किया आपने इस डायलोग से, कि आपको बच्चे को समझाने की नहीं, समझने की जरूरत है. यह बहुत जरूरी है, यह डायलोग बहुत वालियूबल डायलोग है, जो बच्चे बहुत पसंद करते हैं, शुनके. अचली मुझे भी यही लगा था, अचली ऐसे, कभी-कभी हमारी जिंदेगी में होती है, हम लोग, में बुनी जी, डिसकस करते हैं, कभी हम उसको समझने की बहुत जरूरी है, instead of just giving them lectures. It's very easy to, you know, they give them a lecture, but it is more important to understand them. तो यही इस कहानी है, इस फिल्म में, जो डिरेक्टर रभी कहने की कोशिश की है. श्री, जानवी अब फिल्मों में आने वाली है, अक्टर घर में हो, तो बच्चा जो next generation का होता है, वो look up to करता है, वो चाहता है कि उसको सही गलत, कम से कम अपने माता, पिता, बड़े भाई, बहन से पता चले. What is that one advice that you gave up? जीव, सबसे पहले मैं यह request करूँगी, जानवी के बारे में हम लोग जब time होगा उस वक बात करेंगी. As a mother, आप उनको क्या suggestion, एक जुसलह जो आपने कहा हो, कि इसको हमेशा अपने साथ रखना, बाकी तुम्हारी जिंदिगी का सफर तुम्हारा अपना है, बहले ही तुम actor बनो, कुछ और profession चूस करो. As a mother, आपको हमने बच्छों को कहने की कोशिश करते हैं, जैसे पंचल रहना बहुत जरूरी है, time per, you know, there are many qualities, you know, to become an actress, it's very important, एक चीज नहीं है, जो sincerity होना चाहिए, hard work होना चाहिए, time per पांचना चाहिए, you know, there are many things, जो हम खोशिश करते हैं, बच्छों के कहने के लिए. श्री, आपको हमने बहुत ही highly commercial film में करते देखा है, some not so commercial, sensitive film में करते देखा है, आप English for English और Mom के बाद, क्या ऐसी उमीद की जाए, कि हम एकदम से देखेंगे, कि श्री अपने fans को दुबारा शौक करेंगी.